नमस्कार दोस्तों, स्वागत और अभिनंदन है आपकी अपनी takshshilaacademyjodhpur की ऑनलाइन क्लासेज में। दोस्तों आज अपन बात कर रहे हैं राजस्थान PHARMACIST भर्ती 2020 और राजस्थान JEN भर्ती 2020 के बारे में। दोस्तों इन दोनों भर्तियों में जो सिलेबस है उस सिलेबस में राजस्थान जीके का भी एक महत्वपूर्ण रोल रहा है। इसी को ध्यान में रखते हुए और विद्यार्थियों की मांग पर takshshilaacademyjodhpur आपके लिए लेकर आया है topic wise online test series, जिसमें आपको पहले जो पूर्व परीक्षाओं में आ चुके हैं प्रश्न वो भी मिलेंगे और कुछ नए प्रश्न जो महत्वपूर्ण साबित होंगे आपके सिलेक्शन के लिए उन प्रश्नों को भी हम शामिल करेंगे। तो दोस्तों takshshilaacademyjodhpur की ऑनलाइन क्लासेस से जुड़ने के लिए takshshilaacademyjodhpur का जो चैनल है उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। सवाल देखिए क्या लिखा हुआ है आपकी स्क्रीन पर, प्रतिहार वंश का अंतिम शासक कौन था? प्रतिहार वंश का अंतिम शासक कौन था? चार ऑप्शन है, कुमारपाल द्वितीय, यशपाल, मिहिर भोज या नागभट्ट। दोस्तों प्रतिहार वंश है, इस प्रतिहार वंश का जो अंतिम शासक था उसका नाम था यशपाल। क्या नाम था? यशपाल। यशपाल ही प्रतिहार वंश का क्या था? अंतिम शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपकी स्क्रीन पर, देखिए, महान संस्कृत कवि एवं नाटककार, महान संस्कृत कवि एवं नाटककार राजशेखर निम्न में से किसके दरबार से संबंधित है? दोस्तों पूछा है राजशेखर का, और राजशेखर किसके दरबार में रहते थे? चार ऑप्शन है आपके सामने, महेंद्रपाल प्रथम है, नागभट्ट द्वितीय है, मिहिर भोज है और सगतपाल है। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा वो होगा देखिए राजशेखर। राजशेखर है, ये किसके दरबार में रहते थे? तो राजशेखर जिस व्यक्ति के दरबार में रहते थे उनका नाम था दोस्तों मिहिर भोज। क्या नाम था? मिहिर भोज। और अक्सर क्या है, राजशेखर की पुस्तकों के नाम पूछे जाते हैं, तो ध्यान रखना दोस्तों, राजशेखर की कुछ प्रमुख जिनकी पुस्तकों के नाम पूछे गए हैं, एक का नाम है काव्य मीमांसा, एक का नाम है काव्य मीमांसा और एक है कर्पूर मंजरी। कौन सी कौन सी? काव्य मीमांसा और एक है कर्पूर मंजरी। वैसे इनकी चार पुस्तकें हैं और उनमें से दो पुस्तकें जो महत्वपूर्ण रूप से पूछी गई एग्जाम में, काव्य मीमांसा और कर्पूर मंजरी। इसके अलावा विद्यशाल भंजिका है। कौन सी है? विद्यशाल भंजिका। ये इनकी प्रमुख पुस्तकें हैं। तो दोस्तों ध्यान रखना कि राजशेखर एक प्रसिद्ध विद्वान थे और एक अच्छे रचनाकार कवि थे जो मिहिर भोज के दरबार में रहते थे। तीन पुस्तकें थी, काव्य मीमांसा, कर्पूर मंजरी और सिद्धराज भंजी का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। प्रतिहार शिलालेखों में पदाधिकारियों का उल्लेख आता है। सवाल पूछा है कि जो प्रतिहार शासकों के शिलालेख हैं उसमें जो उनके पदाधिकारी होते थे उनको क्या कहा जाता था। चार ऑप्शन है, वीर पुरुष, देशगण, राजपुरुष या राम पुरुष। दोस्तों प्रतिहार काल में जो इनके अधिकारी होते थे, जो शासक होते थे, इनके जो सारे अधिकारी होते थे उनके लिए जिस शब्द का प्रयोग होता था उन्हें कहा जाता था राजपुरुष। क्या कहा जाता था दोस्तों? राजपुरुष कहा जाता था। नेक्स्ट सवाल क्या है देखिए, राजस्थान में प्रतिहार वंश के संस्थापक हरिश्चंद्र की राजधानी थी। चार ऑप्शन है, चंद्रावती, मध्यमिका, नगरी या मंडोर। तो बात करते हैं हरिश्चंद्र की। देखिए हरिश्चंद्र को कहा जाता है राजस्थान में किसका आदि पुरुष? तो कहा जाता है प्रतिहार शासकों का। क्या कहा जाता है? प्रतिहारों का आदि पुरुष। इसके अलावा ध्यान रखना दोस्तों, सबसे पहले राजस्थान के अंदर प्रतिहार शासकों की जो पहली राजधानी थी वो कौन सी थी? मंडोर थी। कहाँ थी? मंडोर। और मंडोर कहाँ पर है? जोधपुर है। कई बार एग्जाम में सवाल पूछा जाता है कि मंडोर का प्राचीन नाम क्या था, तो मंडोर का प्राचीन नाम मिलता है मांडव्यपुर। क्या मिलता है दोस्तों? मांडव्यपुर। तो हरिश्चंद्र जिसे प्रतिहारों, गुर्जर प्रतिहारों का आदि पुरुष कहा जाता है, इसी ने मंडोर को अपनी राजधानी बनाया था और मंडोर का प्राचीन नाम था वो क्या था? मांडव्यपुर था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नागभट्ट प्रथम निम्नलिखित में से किस राजवंश से संबंधित है? पूछा किसका है? नागभट्ट प्रथम का। तो चार ऑप्शन है, परमार, राष्ट्रकूट, गुहिल और गुर्जर प्रतिहार। और नागभट्ट प्रथम का पूछा है तो दोस्तों ध्यान रखना, नागभट्ट प्रथम है ये किस वंश से संबंधित था? वो था गुर्जर प्रतिहार। नागभट्ट प्रथम किस वंश से था? ये था गुर्जर प्रतिहार। ध्यान रखना दोस्तों, नागभट्ट प्रथम का जो दरबार था वो दरबार क्या कहलाता है? एक बार सवाल पूछा गया था कि नागभट्ट प्रथम का दरबार क्या कहलाता था, तो ये कहलाता था नागा अवलोक। क्या कहलाता था दोस्तों? नागा अवलोक कहलाता था नागभट्ट प्रथम का दरबार। इसके अलावा ध्यान रखना दोस्तों, नागभट्ट प्रथम का वर्णन किस प्रशस्ति में मिलता है? तो ग्वालियर प्रशस्ति में मिलता है। ग्वालियर प्रशस्ति में मिलता है इसका नाम। अब देखिए नागभट्ट प्रथम को कहा गया है ग्वालियर प्रशस्ति में नारायण। क्या कहा गया है? नारायण कहा गया है इस पुस्तक में। इसके अलावा ध्यान रखना दोस्तों कि नागभट्ट प्रथम के समय जो अरबों से होने वाले आक्रमण थे उन सभी आक्रमणों को विफल कर दिया था नागभट्ट प्रथम ने। इसीलिए नागभट्ट को कहा जाता है मलेच्छों का नाशक। क्या कहा गया है? मलेच्छों का क्या कहा जाता है दोस्तों?
नाशक, यानी मलेच्छों को कभी भी भारत में, अरबों को भारत में इन्होंने प्रवेश नहीं करने दिया। तो नागभट प्रथम गुर्जर प्रतिहार वंश से संबंधित हैं। इसके दरबार को कहा जाता था नागावलोक। और ग्वालियर प्रशस्ति में जो नागभट प्रथम है उसको नारायण कहा गया है। इसके अलावा मलेच्छों का नाशक कहा गया है नागभट प्रथम को, जो कि गुर्जर प्रतिहार शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रतिहार राजा के काल में प्रसिद्ध ग्वालियर प्रशस्ति की रचना की गई है? लो अब सवाल ही पूछ लिया है, ग्वालियर प्रशस्ति की रचना किस शासक के काल में हुई? आपके सामने चार ऑप्शन है, भोज प्रथम यानी मिहिर भोज, उसके बाद पूछा है भोज द्वितीय, इसके बाद पूछा है रामभद्र और उसके बाद पूछा है तुम्हें हरिश्चंद्र। तो दोस्तों ग्वालियर प्रशस्ति से सवाल पूछा है, कहाँ से पूछा है? ग्वालियर प्रशस्ति। और ग्वालियर प्रशस्ति का अगर आपको पूछे कि लिख बनवाया किसने था, तो बनवाया था भोज प्रथम, और भोज प्रथम ने इसको बनवाया था। और कई बार सवाल पूछे कि इसका जो लेखक कौन था, तो लेखक का नाम भी पूछा गया है एग्जाम में, और उनका नाम था बालादित्य। क्या नाम था दोस्तों? बालादित्य। ग्वालियर प्रशस्ति में गुर्जर प्रतिहार वंश की जानकारी मिलती है। किस वंश की? गुर्जर प्रतिहार वंश की जानकारी मिलती है ग्वालियर अभिलेख के अंदर। ध्यान रखना दोस्तों, इस ग्वालियर अभिलेख के बारे में अगर आपको कुछ और सवाल पूछे तो ध्यान रखना कि ये किस जिले में है या किस राज्य में है, तो ये मध्य प्रदेश के अंदर मिली है, और मध्य प्रदेश में भी कहाँ पर? ग्वालियर के अंदर मिली है। तो ग्वालियर प्रशस्ति है ये गुर्जर प्रतिहार वंश के समय है। इसको बनाने वाला मिहिर कुल या भोज प्रथम था। लेखक इसका बीजा बालादित्य था, और ये वर्तमान में कहाँ पर में है? ध्यान रखना, एक बार और सवाल पूछा गया था, इंपॉर्टेंट सवाल जो मुझे याद आ गया है कि ग्वालियर प्रशस्ति को खोजा किसने था, तो इसको खोजने वाला व्यक्ति था जिसका नाम था कनिंघम, अलेक्जेंडर कनिंघम ने इसको किया था, खोजा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपकी स्क्रीन पर क्या है, महाराणा प्रताप का जन्म किस वर्ष हुआ? महाराणा प्रताप का जन्म किस वर्ष हुआ है? चार ऑप्शन है आपके सामने, 1597 ईस्वी, 1576 ईस्वी, 1540 ईस्वी और 1550 ईस्वी। पूछा किसका है दोस्तों? महाराणा प्रताप का। और क्या पूछा है? जन्म है वो कब हुआ है। चार ऑप्शन अपन ने पढ़े थे, इसका राइट आंसर क्या है वो ध्यान रखना दोस्तों। महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था 9 मई 1540 में। कभी कभी एग्जाम में यह भी पूछा जाता है कहाँ पर हुआ, तो कुंभलगढ़ दुर्ग में है। कहाँ पर हुआ था? कुंभलगढ़ दुर्ग है। इस कुंभलगढ़ दुर्ग के अंदर एक और महल है, उस महल का नाम है बादल महल। इस बादल महल में महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था। महाराणा प्रताप के माता और पिता का नाम पूछे तो पिता का नाम तो था उदय सिंह। क्या नाम था दोस्तों? उदय सिंह। और माता का नाम था जयवंता बाई, जो पाली के अखेरा सोनगरा की पुत्री थी। इनके घोड़े का नाम पूछे तो चेतक, और चेतक की अगर समाधि पूछे तो ध्यान रखना चेतक की समाधि भी एग्जाम में पूछी गई है। कहाँ पर है? तो बलीचा के अंदर है। और बलीचा कहाँ पर है? उदयपुर में है। इसके अलावा ध्यान रखना महाराणा प्रताप के बचपन का नाम क्या था? कीका। क्या था? कीका। और कीका नाम इन्होंने को किसने दिया? तो ये बचपन में आदिवासी दोस्तों के साथ बहुत अधिक घूमते थे और पहाड़ी में रहने वाले जो लोग थे उन्होंने इनका नाम रखा था कीका। क्या नाम रखा था दोस्तों? कीका रखा था। इसके अलावा ध्यान रखना महाराणा प्रताप की छतरी पूछे तो इनकी छतरी है वो है बाडोली के अंदर। छतरी कहाँ है? बाडोली के अंदर। बाडोली कहाँ पर है? उदयपुर में। महाराणा प्रताप के उपनाम क्या है? तो ध्यान रखना दोस्तों, महाराणा प्रताप के उपनाम अगर पूछे तो कुछ इंपॉर्टेंट है जो इनके बारे में पूछा गया है, अपन बात करते हैं। तो इनको कहा जाता है गज केसरी। क्या कहा जाता है? गज केसरी। इनको कहा जाता है हल्दी घाटी का शेर, हल्दी घाटी का शेर। इसके अलावा क्या कहा गया है इनको? तो ध्यान रखना दोस्तों, इनको कहा गया है पाथल। क्या कहा गया है? पाथल कहा गया है। इसके अलावा स्वतंत्रता का प्रतीक कहा गया है। और महाराणा प्रताप के बारे में इंपॉर्टेंट बात यह है कि महाराणा प्रताप ने लगभग कितने साल तक शासन किया था? 24 वर्ष तक। इसके अलावा इनकी मृत्यु पूछे तो इनकी मृत्यु हुई थी 1597 ईस्वी में। कब हुई थी? 1597 ईस्वी में। सवाल पूछा जाता है कि इन्होंने कौन सा युद्ध लड़ा था? तो इन्होंने हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा था और दिवेर का युद्ध लड़ा था। दिवेर के युद्ध में इन्होंने इनको जीत मिली थी और हल्दी घाटी के युद्ध है वो अनिर्णायक रहा, लगभग जीत इन्हीं की बताई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस राजवंश ने 7वीं शताब्दी से 16वीं शताब्दी तक चित्तौड़गढ़ किले पर शासन किया? अब सवाल पूछा जाता है कि 7वीं शताब्दी से लेकर यहाँ पर 13वीं शताब्दी है दोस्तों, 7वीं से लेकर 12वीं शताब्दी तक, 16वीं शताब्दी तक चित्तौड़ पर किसने शासन किया? तो दोस्तों चार ऑप्शन है, कछवा है, चौहान है, राठौड़ है और सिसोदिया है। तो दोस्तों सवाल पूछा है कि महाराणा मेवाड़ के अंदर किन शासकों का क्या था आधिपत्य था चित्तौड़ के अंदर? तो ध्यान रखना दोस्तों, सिसोदिया वंश के शासकों ने, किसके? सिसोदिया वंश के जो शासक थे इन्होंने मेवाड़ के अंदर शासन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित संगीत ग्रंथों में से कौन सा ग्रंथ है वो कुंभा द्वारा कृत नहीं है, यानी कुंभा द्वारा नहीं लिखा गया है। चार ऑप्शन है आपके सामने, संगीत राज है, संगीत मीमांसा है, इसके अलावा ध्यान रखिए एक लिखा है सुधा प्रबंध और एक है कलानिधि। तो ध्यान रखना है दोस्तों, संगीत प्रबंध महाराणा कुंभा ने लिखा था, संगीत मीमांसा लिखा जिसको सुधा प्रबंध या सूर प्रबंध कहा जाता है, वो भी किसने लिखा था? कुंभा ने, लेकिन कलानिधि कुंभा ने नहीं लिखा था। नेक्स्ट देखिए, राणा कुंभा को किस वाद्य यंत्र में दक्षता हासिल थी? यानी राणा कुंभा कौन सा ऐसा वाद्य यंत्र था जिसको बजाने में माहिर थे? चार ऑप्शन है, वीणा है, तबला है, तानपुरा है या चौतारा। तो ध्यान रखना दोस्तों, महाराणा कुंभा किस वाद्य यंत्र से अच्छी तरह से परिचित थे या बजाने में दक्ष थे? वीणा। और वीणा किस प्रकार का है वाद्य यंत्र है? तत् है, क्योंकि ये किससे बना होता है? तार से बना हुआ वाद्य यंत्र क्या कहलाता है? तत्वाद्य यंत्र कहलाता है। फिर अगला सवाल है, निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? चार जोड़े दे रखे हैं, एक तरफ तो शासक का नाम, एक तरफ वंश का नाम गलत है, वो आपको बताना है। तो देखिए लिखा हुआ है राणा कुंभा गुहिल, फिर है राणा संगा गुहिल, फिर राव मालदेव राठौड़ और फिर लिखा है राव चंद्रसेन भाटी। तो ध्यान रखना दोस्तों, राणा कुंभा मेवाड़ के रहने वाले थे और मेवाड़ के शासक है वो गुहिल वंश के कहलाते हैं। राणा सांगा मेवाड़ के रहने वाले थे, वही गुहिल वंश के कहलाते हैं। राव मालदेव जो मारवाड़ के शासक थे, जो राठौड़ थे, बिल्कुल। राव चंद्रसेन भी मारवाड़ के थे और राठौड़ थे। तो इसका मतलब यह है कि राव चंद्रसेन भाटी नहीं थे, क्या थे? राठौड़। तो इसका राइट आंसर होगा the option. फिर है अगला सवाल, बादशाह ने मेवाड़ के राणा को आपस के समझौते से अधीन किया था, न कि बल से, यह कथन किसका है? सवाल पूछा है कि जो मुगल शासक थे, मुगल बादशाह थे, उन्होंने राणा सांगा को, सॉरी महाराणाओं को, जो उदयपुर के महाराणाओं थे, उन महाराणाओं को किसके माध्यम से? समझौते के माध्यम से अधीन किया था, न कि किसी ताकत या बल के अधीन। तो ये किसका कथन है? चार ऑप्शन है, कर्नल जेम्स टॉड है, विलियम फ्रैंकलिन है, सर थॉमस रो है और जोसेफ विल्सन है। तो दोस्तों इसका जो वर्णन किया है वो क्या है? सर थॉमस रो ने। किसने किया है? सर थॉमस रो ने कहा है कि मेवाड़ को बातचीत के जरिए मुगलों ने अपने अधीन किया था, न कि अपने ताकत के जरिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1578 ईस्वी में कुंभलगढ़ पर आक्रमण किसने किया था? तो दोस्तों 1578 पर कुंभलगढ़ पर आक्रमण किसने किया था? चार ऑप्शन है, मानसिंह है, खुसरो है और आसफ खां है और शहबाज खां है। तो दोस्तों 1578 में ध्यान रखना कि ये अंतिम मुगल आक्रमण था, किसके खिलाफ? महाराणा प्रताप के खिलाफ। और इस आक्रमण को किसने किया था? तो ये करने वाला व्यक्ति था शाहबाज खां। कौन था दोस्तों? शाहबाज खां के नेतृत्व में औरंगजेब ने अपना, सॉरी, शाहबाज खां के नेतृत्व में अकबर ने अपना अंतिम सैन्य अभियान भेजा था यहाँ पर। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चित्तौड़ का तीसरा साका कब हुआ? चित्तौड़गढ़ का तीसरा साका कब हुआ? चार ऑप्शन है आपके पास और चारों ऑप्शन पढ़ लेते हैं क्या क्या है ऑप्शन में। 1303 ईस्वी, 1535 ईस्वी, 1568 ईस्वी या 1570 ईस्वी। तो ध्यान रखना दोस्तों, इसका क्या राइट आंसर है? राइट आंसर है 1568। क्या है? 1568 के समय यहाँ पर आक्रमण करता है मेवाड़ पर अकबर, और अकबर जब आक्रमण करता है उस समय चित्तौड़गढ़ के अंदर जो किले के अंदर सुरक्षा के लिए लगे होते हैं कौन? फतेह सिसोदिया, जयमल राठौड़ और कल्ला राठौड़। तो जयमल राठौड़, कल्ला राठौड़ और फतेह सिसोदिया के नेतृत्व में केसरिया होता है और फतेह सिसोदिया की रानी होती है जिनका नाम होता है फूल कंवर। फूल कंवर के नेतृत्व में जौहर किया जाता है। और ध्यान रखना दोस्तों कि ये चित्तौड़गढ़ का अंतिम क्या था? साका था। इसके अलावा साका क्या होता है आपको पता है कि जहां जब केसरिया भी होता है और केसरिया के साथ क्या होता है? जौहर भी होता है, और जब ये दोनों साथ में होते हैं उसे कहा जाता है साका। तो दोस्तों ये थे महत्वपूर्ण क्वेश्चन।